तो बिछड़ गया इंसे छोड़ दिया तो कोई इनके साथ है कौन है ना देश की जंता है ना छेत्रिय दल है ना कोई है और छेत्रिय दल स्टेट है तबी न से बिहार की उपमोखेमंद्री तेश्य उप्रसाद यादो आपको बता दे चले जेपी नड़ा पर जमकर वो भढ़के हैं जमकर उन पर गुसा निकाली है जिस परकार जेपी नड़ा ने बयान दिया था कि जितनी भी शेत्रिय पार्टी हैं उनको खत्म कर देना है शेत्रिय प तोर पर कहना है तेश्य यादो का कि अगर ऐसा ही है तो जनगर्ना के इंद्र सरकार में क्यों कर वालेते जनगर्णा होने चाहिए सबसादों में उन्होंने जेपी नड़ा पर जमकर भडास निकाली है जमकर गुस्सा हुए है हम आपको सुनवाते हैं तेश्य बिसात सब्सक्राइब कर दो करते हैं जो लोग ऑपती जो लोग दर्श करते हैं वनों लोगों कम से कम प्रधान मत्षी से बोल करके देजभर में जाती जए तेनकार वानी चाहिए यह तो तो आपको पता होगा ना कि आपकी अबादी जो है देश की कौन सी स्थिति में है कौन सी अबादी है कैसी स्थिति में है क्या कर ली है तो यह सरा पता होना चाहिए उसी साफ से तो सरकारे जो है वो काम करेंगी तो प्रेंका जी ने जो बोला है उसका हम रोग स्वागत करते ह जब पटना थो तो तो नहीं गार भई है कि छेत्रिय पार्टियों को समाफ्त कर देंगे अब इसा तो लग रहा है वो खुदी समाफ्त हो रहो है को इनके साथ है को ना तेश की जनता है ना चेत्रिय अदल है ना कोई है और छेत्रिय अधल स्टेट है तभी ना सेंटर है उन्हें एकार में यह था काम है तो देश पे आना ले काहिला पनोडीजी बना कर देत ते काहलाइन के मंत्री सब लोग सब राजसबा में बोलता हम नहीं कराएंगे दिख्षांस एडू टेक लाया है दिख्षांस डिजिटल क्लास दिख्षांस डिजिटल क्लास का उपयोग कर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिख्षांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैट कर देखना है तो पेंड्राइब और स्मार्ट टीवी बनेगा सही माध्यम चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिख्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिख्षांस डिजिटल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद